नमस्कार मित्रों, आज मैं वैज्ञानिकों के द्वारा परीक्षण किया हुआ थनैला रोग के बारे में बताना चाहूँगा। इसका क्या इलाज है? बहुत आसान उपाय है, तीन चार दिन आपको करना पड़ेगा और बड़े आसानी से आयुर्वेदिक इलाज है जो कि सभी ने माना है और कई एक सरकारें इसको लागू करके और इसी प्रकार से इलाज अपने चिकित्सकों द्वारा करवा रहे हैं, क्योंकि एंटीबायोटिक के साइड इफ़ेक्ट जानवर और किसान दोनों को हो रहे हैं, तो उनसे बचने का सबसे आसान उपाय एक इन्होंने निकाला है, थनैला रोग को दूर करने का उपाय, जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा। एक एलोवेरा ले लगभग ढाई सौ ग्राम हो नीचे से, और उसको जड़ की तरफ से नीचे से जितना हो सके उतना काटें, जहाँ से वो सफ़ेद सफ़ेद दिखाई पड़े वहाँ से उसको तोड़ें और तोड़ करके तुरंत उसको क्या करें कि उसका जो पानी तुरंत टपकने लग जाता है, तो उसको जो पानी टपकने लग जाता है तो उसको तुरंत ऊपर कर लें ताकि पानी ना टपकने पाए, और उसको धोएं भी नहीं, उसको तुरंत सीधा ले करके मिक्सी में डालें और उसको अच्छी तरह पीस लें, और उसी मिक्सी में दो मुट्ठी अपने हाथ की मुट्ठी ऐसे लें, दो मुट्ठी आप हल्दी डाल दें, मतलब 20 ग्राम तक हल्दी डाल दें, उसमें 20 ग्राम तक मान लो हल्दी डाल दें, और हल्दी डालने के बाद उसमें 15 ग्राम चूना डाल दें और इसको अच्छी तरह मिक्स करें। और ये मिक्स करके अब इसको क्या करें कि हर अब ये जो इसको ये जो मिक्स मिक्सर तैयार हो गया आपका लगभग 300 ग्राम, इसको क्या करें दो चम्मच लें और उसको पानी में इतना पानी डालें ताकि लगभग उसमें दो चम्मच मान लो 20 ग्राम 30 ग्राम होगा, तो उसमें लगभग 50 ग्राम ही पानी और डालें। 50 ग्राम पानी डाल करके उसके थन में, आयन में, सब जगह अच्छी तरह उसको लगा दें। पहले तो थन को खाली करना है, यदि दूध हो तो खाली कर दें, और खाली करने के बाद उसको थन मतलब पूरे आयन और थन को धोएं, और वो जो मिक्स तैयार होगा वो एकदम लाल रंग का होगा, क्योंकि चूना और हल्दी ये जब भी मिलेंगे तो एकदम लाल गेरुआ रंग इसका बन जाता है, बहुत गहरा लाल होता है रंग इसका, और एलोवेरा में ये मिल करके लाल रंग एकदम तैयार हो जाएगा। तो इसको क्या करना है कि फिर इसको लगाना है उसके गाय या भैंस के आयन और थन में सब जगह लगा करके फिर दो घंटे बाद ऐसे लगाना, हर दो घंटे के बाद लगभग इसको बारह घंटे में लगभग इसको छः से सात बार आप लगाना है। और जब रात में आखिरी टाइम लगाएँ तो उसमें क्या करें कि पानी की जगह फिर सरसों का तेल मिला लें। पानी की जगह इसमें सरसों का तेल मिलाएँ, फिर उसमें घोल करके और अच्छी तरह लगाएँ। ध्यान ये रहे कि जो दवा आपने ढाई सौ ग्राम बनाई है वो केवल एक ही दिन यूज करनी है, दूसरे दिन नहीं। ये नहीं है कि आप उसको दूसरे दिन भी यूज करना चाहें, वो बेकार। रोज़ की रोज़ आपको दवा ये इस्तेमाल करनी है और ये दवा इस्तेमाल करके जो बच भी जाए तो उसको लगा ही दें, नहीं तो वो तुम्हारी बेकार है। और इसको इस प्रकार से करेंगे और करने के बाद जब ऐसे रात में मैंने बता ही दिया है, सरसों का तेल ही डालें और उसको लगा दें, छोड़ दें। और फिर रोज़ आधा आधा नींबू उसके, उसको खिला दें, जैसे तैसे रोज़ आधा नींबू उसे खिला दें। और इस प्रकार से यदि आप चार दिन लगातार करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल जाएगा। और अगर जो ना मिले तो फिर पाँचवें दिन तो पूरा हो जाएगा, जिसमें छठवें दिन का कोई विकल्प ही नहीं है। बड़े आसानी से ये ठीक हो जाएगा और ये बड़े आसानी से आप ठीक कर लेंगे। लेकिन एंटीबायोटिक कोई चीज़ मत खिलाएं, कोई दवा एंटीबायोटिक मत खिलाएं, क्योंकि उसका असर जानवर को तो होता ही है, साथ में यदि दूध दे रहा है तो दूध घर में आता है, घर में जो बालक बच्चे खाते हैं, हम लोग पीते हैं, तो ये तो उसको बहुत बड़ा तकलीफ़ देने वाला है। तो इसलिए एंटीबायोटिक का खर्चा मत उठाए। डॉक्टर आएगा तो पंद्रह सोलह सौ रुपये आपसे लेके चला जाएगा और उसको मतलब ठीक करने के बजाय जहर ही दे के जाएगा। इसलिए ये घरेलू उपाय अपनाइए, बड़े आसानी से ठीक हो जाएगा। मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि आपके पैसे बच जाएंगे, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो डॉक्टर पैसे ले करके जो दे के जाएगा उसका तुम्हारे पास कोई काट नहीं होगा जिसका साइड इफ़ेक्ट तुम्हें हो, होगा। तो इसलिए अपनी सेहत और अपने जानवर की सेहत को बचाने के लिए आयुर्वेदिक उपाय अपनाएं और इस आयुर्वेदिक उपाय से आप अपना बड़े आसानी से आप इसका इलाज कर सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ बात को विराम देते हैं। नमस्कार, जय हिंद।